दोस्तों अगर आप टीवी सीरियल्स की दिवाने रहे हैं तो आपने साल 2015 में टीवी पर प्रसारित हुआ सीरियल गंगा तो देखा ही होगा जो जहां एक तरफ बाल विद्वा गंगा की कहानी की वज़े से खूब चडचित रहा तो वही दूसरी तरफ सीरियल में चायल्ड आटिस की तोर पर गंगा और सागर का किरदान निभा कर इस कहानी को पेश करने वाले कलाकार भी खूब फेमस हुए जिनका मासूम सा अंदाज लोगों को खूब पसंद आया लेकिन दोस्तों आज इस सीरियल को प्रसारित हुए पास साल बीच चुके हैं और बीते इन पास सालों में सीरियल में गंगा और सागर की किरदार में निजराई ये चौइल्ड आटर्स जो आज कहा हैं क्या करते हैं क्या से दिखते हैं आज हम आपको इसी बात की जुआनकारी देने वाले अगर आप भी जानना चुहाते हैं तो बने रही हैं हमारे साथ वीडियो की अंत सीरियल में इनका बाल विवा हो जाने की बाद ये विदवा दिखाई जाती है और इस किरदार को नोने पूरी शिदत के साथ परदे पर उतारा था तभी तो इनके आक्टिंग इतनी शानदार थी कि मेकर्स नहींने काफी शोस के ओफर्स किये और सीरियल गंगा में अपना शानदार किरदा निभाने के लिए इन्हें देश की लाडली मोस्ट परफॉर्मिंग्स स्टार का पुरुष्कार भी इनके नाम हुआ और जिसमें रुहाना खन्ना गानों की म्यूजिक वीडियो में भी नज़र आ चुकी है बात करें सीरियल में गंगा के साथ सागर की शाहुका से अपना डिब्यू किया था जुसमें इनका किरदार काफी चोटा था पर इनकी शानदार परफॉर्मेंस की वज़े से इन्हें जल्द ही गंगा के लिए चुन लिया गया जायनों ने बतौर बालकलाकार अपने इस किरदार को शानदार तरीके से परदे पर जी हाँ आप इने देखकर हैरान रह जाएंगे कि ये वही गंगा है जो सीरियल में हमीशा सफे साड़ी एक चोटी और एक सिंपल हैर शाल में नजर आती थी और आजन की उम्र 13 साल की हो चुकी और पहले से काफी लंबी नजर आती है साथ ही पहले से इनके बाल भी काफी ब सागर की किर्दार निभा रहे चायल्ड आर्टिस्ट की बात करें तो अपनी 17 साल की उम्र पार कर चुके हैं और इस उम्र में पहले से काफी अलग दिखने लगे हैं जैसा कि आप सभी इन तस्वीरों में देख सकते हैं वहीं तो आज ये लाइम लाइट में ना के बराबर ही रेते हैं और हुंने अपना रस्ट अपनां सेंस और हैस्ट ठर्ड पूरी तरह बदल लिया है जहां सीरियल में इन्हें बेहत सिंपल अंदाज में देखा गया तो वहीं है जिये आज स्वार इंगोनिया कि आज के बारे में जुआन कर क्या कहना चाहेंगे हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बगाए साथ ही इंडुस्ट्री से जुड़ी असी तमाम अपडेट्स के लिए हमरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले